Hello friend, welcome to our channel culinary arts and research. मैं Chef Rishabh Kr Singh आपका अपने YouTube channel culinary arts and research में स्वागत करता हूं। क्या आपको पता है कि बहुत दिनों से मैं वीडियो नहीं लेके आ पा रहा हूं, तो उसके पीछे कुछ कुछ रीज़न है। मैं थोड़ा सा बाहर था, आउट ऑफ स्टेशन था, तो इसकी वजह से मैं नहीं लेके आ पा रहा था वीडियो। तो चलिए हम देर नहीं करते हैं, हम डायरेक्ट आते हैं अपने टॉपिक पे कि ये हमारा टॉपिक क्या है। हमारा आज का जो टॉपिक है वो है mint के ऊपर। हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट, mint. Mint क्या होता है? पहला टॉपिक हमारा यही है कि mint क्या होता है। सेकंड में क्या है कि उसकी वैरायटी कितनी होती है mint की। थर्ड, ड्राई mint क्या होता है और उसका mint का कुकिंग में क्या इस्तेमाल है। और सबसे बड़ी चीज़ें जो हमारे इस समय हेल्थ को लेकर के है, जो कोरोना काल में बहुत सारे लोग मतलब और बहुत सारे डॉक्टर भी सजेस्ट करते हैं कि आप हेल्थ को लेके हमेशा मतलब एक्टिव रहिए कि क्या चीज़ें हैं, क्या खाना है, क्या नहीं खाना है। तो हम हेल्थ के ऊपर भी आपको बताएंगे कि इससे हेल्थ में क्या बेनिफिट है, ठीक है। तो पहले हम जानते हैं कि mint क्या है। What is, यह एक सुगंधित जड़ी बूटी है। Mint को हिंदी में क्या बोलते हैं? पुदीना बोलते हैं। पुदीना एक सुगंधित जड़ी बूटी है जिसका उत्पादन पुदीना के विभिन्न प्रजातियों द्वारा किया जाता है। पूर्वी मध्य सागर के मूल निवासी टकसाल मिनेस नामक एक पौराणिक अप्सरा से इनका इसका नाम मिलता है। अंडरवर्ल्ड के देवता जो हैं प्लूटो के साथ संबंध रखने के बाद ईर्ष्या पर्स पर्सेफोन ने उसे एक नीच पुदीने के पौधे में बदल दिया। पुदीने का पौधा आम और कई बागानों का पसंदीदा है, इसलिए इसे खुद उगाया उगाना मतलब इसको हम घर पे भी उगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये जड़ी बूटी के रूप में भी काम करता है, ठीक है, जो शाकाहारी और पैलियो आहार के लिए उपयुक्त है, ठीक है। इसकी जो वैरायटी होती है, पुदीने की कितनी वैरायटी होती है, ये चीज़ें हम जान लेते हैं पहले। तो इसका जो है फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसको बता देते हैं कि क्या होता है। ये मैंने आपको ये बता दिया कि पुदीना क्या होता है। अब हम इसके वैरायटी के बारे में जानते हैं कि इसकी वैरायटी क्या होती है। वैरायटी मतलब उसकी किस्म, प्रकार बोलते हैं ना, आ, कितना वैरायटी है, तो उसको मतलब हिंदी में किस्म बोलते हैं या प्रकार भी बोल सकते हैं आप लोग। तो इसको बताता हूँ मैं आप लोग को। स्पीयर mint और घुंघराले पुदीने की किस्म सबसे अधिक बार पक पकने और पेय पदार्थों में जड़ी बूटी के रूप में उपयोग की जाती है। अधिकांश कॉलनरी में के उद्देश्य के लिए इसको ताज़ा उपयोग किया जाता है। पुदीना थोड़ा मजबूत है। इसके बजाय इसे पेपरमिंट ऑयल में में उगाया और संसाधित किया जाता है, जिसे बाद में एक स्वादिष्ट बनाने का मसाले के रूप में उपयोग किया जाता है और इसे एक मेंथाल में परिष्कृत किया जा सकता है। आप टकसाल की अन्य किस्मों को पा सकते हैं जिसमें दिलचस्प स्वाद और सुगंध, सेब टकसाल में एक सेब खुशबू और नारंगी टकसाल में एक खट्टे स्वाद है। ठीक है, चॉकलेट टकसाल में चॉकलेट का स्वाद थोड़ा होता है। खाना बनाने में जैसे कुकिंग में मैंने बताया था ना आपको कुकिंग में क्या है इसका, ठीक है, तो हम बता देते हैं आपको कुछ निविदा पत्तियों के साथ डंठल को एक गर्म पानी या ठंडे पे ठंडे पानी में रखा जाता है। पेय मतलब पीने योग्य पानी, जो पानी को हम पी सकते हैं उस पानी में हम इसको रखते हैं। अधिक स्वाद जारी करने के लिए इसको हम क्या करते हैं, कुचल देते हैं। इसकी जो पत्तियां होती हैं उसको हम सॉस या स्टू में थोड़ा सा डालते हैं, क्योंकि ये इससे क्या होता है, यह एक सिमर्स है। और टकसाल के अर्क का उपयोग टकसाल स्वाद पका पके हुए माल या कन्फेक्शन या गर्म चॉकलेट का स्वाद देने के लिए किया जाता है। व्यंजन व्यंजन मतलब भोजन, ठीक है। जो Mint होता है पारंपरिक रूप में मेमसे और मुर्गी पालन पालन या मध्य पूर्वी और ग्रीक व्यंजन में व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है, जिसमें सलाद, साइड डिशेस और सॉस शामिल है। ताज़ा पुदीना हर्बल चाय के लिए एक हर्बल चाय के लिए क्या है, पसंदीदा है। जैसे हम हर्बल चाय बनाते हैं तो उसमें हम क्या करते हैं, उसको यूज करते हैं। इससे क्या होता है कि मतलब चाय का टेस्ट भी अच्छा आता है और हमें एक जड़ी बूटी भी मिलती है, ठीक है। और इसका उपयोग हम कैसे करते हैं, पहली चीज़ तो ये है, इसका हम उपयोग कर कैसे करते हैं। घर में क्या होता है, घर में पुदीना लंबे समय से एक खुशबूदार रूप में उपयोग किया जा सकता है, किया जाता है, ठीक है। जड़ी बूटी क्या होता है, जड़ी बूटी तो आपको मैं बता दिया कि ये एक जड़ी बूटी है और इसके चारों ओर दुर्गंध के रूप बिखारे, यह घर के चारों ओर क्या होता है, दुर्गंध मतलब अन्न मतलब जिस दुर्गंध मतलब जो मतलब चीज़ें स्मेल करती हैं के रूप में इसको बिखारा हुआ था। आज यह आमतौर पर पाउच और पाटपोरिस में उपयोग किया जाता है। कुछ साबुन निर्माता अपने साबुनों में थोड़ी मात्रा में सूखे पुदीने को मिलाते हैं, जबकि पुदीने का तेल कभी-कभी सतर्कता में सुधार करने के लिए अरोमाथेरेपी में उपयोग किया जाता है। अब अब हम जानते हैं कि इसका मतलब सूखा जो होता है Mint, सूखा Mint क्या होता है और उसका क्या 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 चीज़ें हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो सूखा Mint क्या होता है, ताज़ा जो टकसाल को सुखा सकते हैं, मतलब जो ताज़ा मी, Mint होता है उसको हम सुखा सकते हैं, चाहे आपके बगीचे में, बगीचे से या किसान के बाज़ार से गुच्छे खरीद कर खरीद के लाते हैं, या फिर अगर आप उगाते हैं तो और अच्छी बात है, ठीक है। और इसे लंबे स्प्रिंग्स काट काट ले, जो मतलब इसके नीचे डंठल ज़्यादा रहता है ना उसको काट देना चाहिए। उन्हें बंडलों में बांधे और उन्हें उल्टा लटका दे। एक बार सूखने के लिए पत्तियों को हटा दें और उन्हें कांच के जार में या सील प्लास्टिक बैग में स्टोर करें, ठीक है। यह यह आपको अपने टकसाल वर्ष का आनंद लेने की अनुमति देता है। अभी हम जानते हैं कि इसका मतलब हेल्थ में क्या बेनिफिट्स है उसके बारे में जानते हैं। स्वास्थ्य, हेल्थ बेनिफिट मतलब स्वास्थ्य, जब भी हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहेगा तभी तो हम कुछ कर पाएंगे, ठीक है। पुदीने की प्रत्येक किस्म का उपयोग पारंपरिक रूप से कई बीमारियों का इलाज करने के लिए किया जाता है, जो एक परेशान पेट से लेकर घबराहट तक होती है, ठीक है। जैसे कभी-कभी होता है ना कि हमें घबराहट होता है और पेट में मतलब क्या होता है, जैसे मतलब कभी-कभी होता है ना कि हम कुछ खा लेते हैं और वो चीज़ें मतलब पचता नहीं है और हिचकी आती है। जैसे हम लोग कुछ खाना मतलब बिना टाइम का खा लेते हैं तब भी हमें ऐसा आता है कि मतलब वॉमिटिंग हो जाएगा या फिर बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो उसको हम यूज कर सकते हैं उस टाइम में, ठीक है। आधुनिक चिकित्सालय अनुसंधान में पुदीना तेल पर ध्यान केंद्रित किया है, जिसे अब अक्सर आहार पूरक, कैप्सूल, औषधि, चाय या सम, समाहित तैयारी के रूप में बेचा जाता है, ठीक है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य संस्थानों के पूरक और एकीकृत स्वास्थ्य के राष्ट्रीय केंद्र ने कहा कि पुदीना तेल एंटिक लेपिक कैप्सूल में लेने पर चिड़चिड़ा आंत्र सिंड्रोम के लक्षणों के लिए उपयोग किया जा सकता है। कैरवी तेल के साथ संयोजन में यह अपच में मदद कर सकता है। जैसे मैंने बोला ना कि जैसे जब भी आप खाना खाते हो ज़्यादा तो मतलब लगता ही नहीं है वॉमिटिंग हो जाएगा, तो वो एक अपच ही होते हैं, उसको अपच बोलते हैं कि अपच होता है तो उसको खाएंगे तो उसमें क्या कर सकता है, आपको मदद कर सकता है। सामयिक पेपरमिंट तेल से तेल में तनाव के सिर दर्द के लिए सहायक सहायक होने के लिए समिति प्रमाण है। पुदीना तेल दिखाने के लिए पर्याप्त साबुन नहीं है। यहाँ या पुदीने का पत्ता किसी अन्य स्थिति के लिए उपयोग किसी अन्य स्थिति के लिए उपयोगी है, ठीक है। पेपरमिंट ऑयल कैप्सूल की सामान्य खुराक सुरक्षित होनी चाहिए, लेकिन यह अत्यधिक मात्रा में विषाक्त हो सकता है, ठीक है। मतलब इस, इसको अत्यधिक मात्रा में नहीं खाना चाहिए, अगर ज़्यादा खाएंगे तो आपको मतलब हार्मफुल भी हो सकता है। पेपरमिंट तेल बच्चों या शिशुओं पर लागू नहीं किया जाना चाहिए। जैसे मतलब छोटे बच्चे हैं, अगर आ, उसका तेल है Mint का, तो छोटे छोटे बच्चों को नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि यह गंभीर श्वास दुष्प्रभाव पैदा कर सकता है। यह वयस्कों के लिए भी चकेत और त्वचा में जलन पैदा कर सकता है। जैसे छोटे बच्चे को क्या होता है ना कि सारी चीज़ें मतलब वो टेम्परेचर क्या करते हैं, मेंटेन नहीं कर पाएंगे, वो हार्ड होता है ना, तो अगर उसको लगाएंगे तो उनके त्वचा में इचिंग भी हो सकता है और बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द। तब तक के लिए thank you so much.